Hello friends, welcome to our YouTube channel. तो आज का टॉपिक है COMMUNICATION SYSTEM का PLL FM DEMODULATOR। इसमें हम लोगों को फ्रीक्वेंसी मोड, फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन जो है उसको हम लोग डीमॉड्यूलेट कर रहे हैं। तो सबसे पहले हमारे पास जो एफ एम डीमॉड्यूलेटेड है, F, F M modulated signal रहेगा हमारे पास। यहाँ पे एफ एम मॉड्यूलेटेड, मैं आपको एक चार्ट शीट के थ्रू बता रहा हूँ, एक्सप्लेन कर रहा हूँ कि एक्चुअल में क्या रहेगा। ये एफ एम मॉड्यूलेटेड सिग्नल किससे बनता है? कैरियर सिग्नल और मॉड्यूलेटेड सिग्नल से इससे बनता है। सपोज ये एफ आई एन है, तो इसको हम लोग पहले फेज डिटेक्टर के थ्रू पास करेंगे। फेज डिटेक्टर, फेज डिटेक्टर के थ्रू पास करेंगे तो फेज डिटेक्टर क्या करता है, और फेज डिटेक्टर, डिटेक्टर के साथ ही साथ हम लोग यहाँ पे एक वी सी ओ लगाएंगे। ये जो वी सी ओ है इसको बोलते हैं voltage control oscillator, voltage controlled oscillator. तो ये जो वोल्टेज कंट्रोल्ड ऑसिलेटर है और ये फेज डिटेक्टर जो है, ये दोनों डिफरेंस क्रिएट करेगा, जनरेट करेगा डिफरेंस, जिसको हम लोग बोलते हैं F I N minus F zero, या तो ऐसे करेगा या फिर F I N plus F zero, इस वे में क्रिएट करेगा ये। तो ये दो डिफरेंस एक्चुअल में ये जो वोल्टेज कंट्रोल ऑसिलेटर है ये कैरियर सिग्नल जो होता है सी टी कंट्रोल करता है। तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे, कंट्रोल एट कैरियर सिग्नल। तो ये जो है सी टी, जो वी सी ओ है, वी सी ओ हम लोगों का क्या काम आता है, कंट्रोल सिग्नल को कंट्रोल, सॉरी कैरियर सिग्नल को कंट्रोल करता है। तो यहाँ पे जो कैरियर सिग्नल है और मॉड्यूलेटेड सिग्नल है, एक साथ जब एफ आई एन बन करके या फेज डिटेक्टर के थ्रू पास होंगे तो यहाँ पास वी सी ओ जब बीच में आता है तो ये डिफरेंस क्रिएट कर देता है या जनरेट कर देता है, जिसको F I N minus F zero या फिर F I N plus F zero, ये हम लोग उसको इस वे में लिखते हैं। तो अब इसको हम लोग एल पी एफ के थ्रू पास करेंगे। एल पी एफ मतलब लो पास फिल्टर। हम लोग इसको लो पास फिल्टर के थ्रू पास करेंगे। तो लो पास फिल्टर के थ्रू जब हम लोग पास करेंगे तो हम लोग का ये टर्म जो है F I N plus F zero ये डिमिनिश हो जाएगा, ये हट जाएगा और बच जाएगा हम लोग के पास F I N minus F zero, ये हम लोग के पास बचा। उसके बाद फिर इसको हम लोग ए एम मॉड्यूलेशन के थ्रू पास करेंगे, ए एम मॉड्यूलेटेड। और जब हम लोग ए एम मॉड्यूलेटेड के थ्रू पास करेंगे तो हम लोग को मिल जाएगा यहाँ पास एम टी। ये जो है हम लोग का मॉड्यूलेटेड सिग्नल है जो कि C T plus M T था स्टार्टिंग में, ये बन गया हम लोगों का डीमो-, डीमॉड्यूलेट होकर के, डीमॉड्यूलेट होकर के सीधा एम टी बन गया, मतलब कि सीधा ओनली मॉड्यूलेटेड सिग्नल। ये मॉड्यूलेटेड सिग्नल जो है यहाँ से इंटरकनेक्टेड रहता है इसमें। तो ये पूरा चार्ट है। एक्चुअल में ये एग्ज़ाम में पूछता है P L L F M demodulator को एक्सप्लेन करना है। ये जो मैं टॉपिक दिया हूँ उसको एक्सप्लेन करने को बोलता है। तो मैं आपको अगर चार्ट समझा दे रहा हूँ तो आप लोग थ्योरी तो अपने आप से लिख ही सकते हैं। मैं आपको फिर से बता दे रहा हूँ, जैसे कि एफ एम मॉड्यूलेटेड सिग्नल है जो कि कैरियर सिग्नल और मॉड्यूलेटेड सिग्नल दोनों से बनता है। इसको हम लोग एक टर्म में लिख रहे हैं F I N. F I N जब फेज डिटेक्टर से पास होता है with the help of V C O, मतलब वोल्टेज कंट्रोल ऑसिलेटर, तो ये दोनों के थ्रू जब पास होता है तो एक डिफरेंस जनरेट या क्रिएट होता है जिसको F I N minus F zero या F I N plus F zero बोलते हैं। तो जब ये इन ये दोनों टर्म्स को जब हम लोग एल पी एफ के थ्रू पास करते हैं, एल पी एफ के थ्रू पास करेंगे तो हम लोग का एक चीज़ डिमिनिश हो जाएगा, सिर्फ F I N plus F zero ये डिफरेंस बच जाएगा। ये और जब ये बच जाएगा तो हम लोग इसको एफ एन एफ ज़ीरो को ए एम मॉड्यूलेटेड से पास करेंगे तो हम लोग को मॉड्यूलेटेड सिग्नल सिर्फ मिल जाएगा। इंटरलिंक है तो हम लोग को इसमें कुछ टर्म्स याद रखने पड़ेंगे, जैसे कि output frequency of V C O, ये जो वी सी ओ का जो आउटपुट फ्रीक्वेंसी है ये अनमॉड्यूलेटेड फ्रीक्वेंसी के इक्वल होगा, is equal to the unmodulated frequency carrier. इसका मतलब कि जो आउटपुट फ्रीक्वेंसी ये जो वी सी ओ है ये किसके इक्वल रहेगा, यहाँ पर जो C T plus M T है ये दोनों इसके बराबर होगा, जिसकी वजह से ये कैंसिल हो जाएगा, ये रह जाएगा जो कि डिफरेंस है, ये सेम सेम कैंसिल हो जाएगा। तो ये पहला पॉइंट ये था। और दूसरा पॉइंट ये है कि फेज डिटेक्टर जो है, ये जो फेज डिटेक्टर है ये फेज डिटेक्टर जनरेट करता है difference between the F M and V C O output. मतलब कि जो हम हम लोगों का फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेटेड ये एफ एम मॉड्यूलेशन था और वी सी ओ था, ये दोनों को जब हम फेज डिटेक्टर से पास किए तो क्या बना, ये जो मैं आपको बता रहा हूँ क्रिएट, बहुत टाइम से बता रहा हूँ, क्रिएट हो रहा है, जनरेट हो रहा है, इन दोनों का डिफरेंस। तो इसी को हम लोग लिख सकते हैं phase detector, phase detector generate the difference between F M मतलब F M modulated and V C O output, ये दोनों के बीच का जो डिफरेंस है ये जनरेट करता है फेज डिटेक्टर। और जो मेन आउटपुट है हम लोग को F I N minus F zero वो हम लोग को मिलता है एल पी एफ के, जब हम लोग इस, इस टर्म को एल पी एफ के थ्रू पास करते हैं तो हम लोग को मेन आउटपुट मिल जाता है। तो हम लोग यहाँ लिख सकते हैं output will generate from L P F या फिर आफ्टर एल पी एफ। तो हम लोग इसको लिख सकते हैं।